तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक्स्प्लेंड करने वाले हैं हाली में रिलिज वी फिल्म सत्य प्रेम की कथा को जिसे समीर विद्वन्स के डिरेक्शन में बनाय गया है इस फिल्म की कहानी बहुती अमेजिंग है इसलिए वीडियो को लाज तक जरूर देखें तो चलिए सुरुआत करते हैं फिल्म की कहानी सुरू होती है एमदाबाद में रहने वाले सत्य प्रेम से जो की एक बेरोजगाल लड़का है एलल बी फाइनल येर में फैल होने के बाद सत्य प्रेम अब अपने परिवार के साथ रहता है उसके परिवार में उसके मम्मी पापा और उसकी एक बेहन है फिल्म में कार्थिक आरन का नाम तो वैसे सत्य प्रेम होता है लेकिन लोग उसे प्यार से सत्तू कहते हैं सत्तु की मा और बहन गर्बा सिखा कर घर का खर्चा चलाती हैं सत्तु के पिता और सत्तु घर का काम काज करते हैं उसके मोले के सभी लड़कों की साधी हो चुकी है सत्तु मोले में मात रेक इकलोता कुमारा लड़का होता है सत्ति प्रेम की भी अब इच्छा होती है कि उसकी पसंद आई थी जिसका नाम कथा था कथा को सत्य प्रेम ने एक सल पहले जलसे में देखा था और कथा को पहली बार देखते ही सत्य प्रेम को उससे प्यार हो गया था यहां तक सत्य प्रेम कथा से बात करने की कोसिस भी करता है लेकिन बात सुरू होने से पहले ही कथा सत्य प्रेम को बताती है कि उसका एक बॉइफ्रेंड है जिसका नाम तपन है यहां सुनकर सत्य निरास हो जाता है और कथा से कहता है कि तुमारा तो तुमारे के साथ हैस्टेग भी नहीं बनता हैस्टेग बनना चाहिए जैसे कि हम दोनों को नाम सर्थिप्रेम की कता वो दोनों बात करी रहे होते हैं कि तब ही कता का बाद फ्रेंड तपन वहां आ जाता है और वह कता को अपने साथ लेकर चला जाता है इस वज़ा से सत्तू बहुत जहां पर सत्तू को ना तो कोई लड़की मिल रही थी और ना तो उसके घर वाले कोई कोसिस कर रहे थे कि सत्त प्रेम के लिए हम कोई लड़की डूनें सत्त प्रेम का अगर कोई बेस्ट फ्रेंड होता है तो उसके पिता जी होते हैं और वह आपने पापा से कता के बारे मे से ब्रेक अप हो गया है और वा आप सिंगल है या सुनकर सत्व काफी खुश होता है और वा कता से मिलने के लिए जलसे में पहुच जाता है जहां वा एक साल पहले कता से मिला था क्योंकि कता जलसे में हर साल आती है लेकिन इस बार कता जलसे में नहीं आई थी और तब कता के पिता जी सत्तू को बताते हैं कि कता की तबिये ठीक नहीं है इसी वज़ा से कता जलसे में नहीं आई है ये बात जाने के बाद सत्तू कता के घर पहुंच जाता है क्योंकि वा उसे अपने दिल की बात बताना चाहता था लेकिन सत्तू जब कता के घर पहुंचता है तो वा दे एडमिट करवाता है, थोड़ी देर बाद कता के पिता अस्पताल में पहुशते हैं, और कता की जान बचाने के लिए सत्य प्रेम से ठ्यांक्स कहते हैं, कुछ दिन बीटने के बाद सत्तू अब कता के घज जाने लगता है, कता के माता पिता को सत्तू का नेचर काफी पसंद और सत्तु अब काफी कुछ रहने लगा था, कता के पेरंस अब कता की साधी करना चाहते हैं, लेकिन वाज जिसके भी घर जाते हैं, वो कता से साधी करने के लिए मना कर देता है, क्योंकि वाज सभी जानते थे कि कता ने सुसाइट करने की कोसित की थी, तब कता के पापा के मन में या ख्याल आता है कि कता की साधी सत्य प्रैम से कर दी जाए सत्य प्रैम ही कता के लिए बेस्ट लड़का है हलाकि कता इस बात से राजी नहीं थी लेकिन कता के पिता उसे emotional blackmail करके उसे राजी कर लेते हैं और वह अगले ही दिन सत्य प्रैम के घर कता की साधी की बात करने क के लिए चले जाते हैं सत्य प्रेम और उसकी फैमिली साधी के लिए तयार हो जाते हैं और कुछी दिनों में दोनों की सगाई हो जाती है और जल्दी दोनों की साधी की तयारियां सुरू हो जाती हैं सत्तू की साधी कता के साथ हो रही थी और वा बहुत खुश था क्योंकि व साधी उसकी मर्जी से नहीं हो रही थी फिर भी सत्य प्रेम और कता की साधी हो जाती है अब अगले सिन में हम देखते हैं कि सत्य प्रेम की फर्स नाइट थी और परसनल रूम ना होने की वज़े से सत्तु को अपनी सुआग रात का अरेंजमेंट अपनी मा के स्टूडियो में करना पड़ता है सत्तू कता को बताता है कि आज तक उसने किसी लड़क्यों को छुआ तक नहीं है और ना ही उसकी कोई गलफ्रेंड है कता सत्तू से कहती है कि वह बहुत ठक गई है और वह अब सोना चाहती है और कता सो जाती है दोनों साथ में सो रहे होते हैं कि तब ही सत् सत्तु के कराटों की वज़े से कता को नीन नहीं आती है इसलिए सत्तु को यहां से नीचे जाना पड़ता है अपने पिता के पास और इस तरह से सत्तु के ना तो कराटे बंद हो रहे थे और ना ही उसे कता के पास सोने काम हो कामिल रहा था लेकिन सत्तु कता के पास सोना चाह तब कता सत्तू को ऐसा सच बताती है कि सत्तू से सुनकर काफी दुखी हो जाता है। तब से सत्तू कता का द्यान रखने लगता है। तो कि उसकी आदत होती है कि सच बोलने में सोचना कैसा। और कता भी अब सत्तू को कहीं न कहीं पसंद करने लगी थी। कता अब चाहती थी कि वह दोनों एक सासो हैं और वह सत्तू को या भी बता चुकी थी कि वह एसेक्सुल नहीं है। और उनके बीच अब नजदिकियां बढ़ने लगी थी लेकिन अचानक से कता को गबराट होने लगती है और वह कहती है कि प्लीज ऐसा मत करो। जैसे कि उसका कोई रेप कर रहा हो और सत्तू या सब देख रहा होता है और वह समझ जाता है कि कता के साथ पास्ट में बहुत बुरा हुआ है जिसे वह भूल नहीं पा रही है और उसके बारे में कुछ बताना नहीं चाहती है। सत्तू अगले ही दिन कता के पिता के घर पर पहुच जाता है और उन से कता के बारे में पूसता है कि कता ने सुसाइट करने की कोशिस क्यों की थी। लेकिन उसके पिता कहते हैं कि अगर वा तेरे साथ नहीं रहना चाहती है तो उसे दोचात तपर मार और वा लाइन पर आ जाएगी। आचे को अपनाना नहीं चाहता था इसलिए कता ने अबोर्शन करवा लिया था और इसी वज़ा से उसने सुसाइट करने की कोशिस की थी। या सुनकर सत्तू को गुस्ता आ जाता है और वा सीधा तपन के आफिस पहुच जाता है और तपन को बहुत बुरी तरीके से पीड़ता है और इसी वज़ा से सत्तू को जेल हो जाती है लेकिन वा साम को ही छूड़ जाता है। तब कता रोते हुए सत्तू को सारी सच्चाई बता देती है कि वा तपन के साथ डेट बर गई थी और वहाँ उसका रेप हुआ था और इसी वज़ा से कता प्रेगनेंट हो गई थी लेकिन कता इस बारे में गरवालों को कुछ भी नहीं बताना चाहती थी और वा चुप चाप अपना अबोर्शन करवा लेती है फिर भी या बात डॉक्टर के मादेम से उसके गरवालों तो पहुच जाती है और इसी वज़ा से कता सुसाइट करने की कोसिस करती है और तब से वा किसी मर्द के पास जाने से भी डरती है लेकिन फिर भी सत्तिप्रेम कता को एकसप्ट कर लेता है और वह दोनों एक लंबे वेकेसन पर चले जाते हैं और वहाँ एक साथ क्वाल्टी टाइम स्पेंड करते हैं जिस वज़ा से कता और सत्तिप्रेम के बीच नर्जदिकियां बढ़ जाती है लेकिन सत्तिप्रेम खुद पर कंट्रोल कर लेता है क्योंकि वह नहीं च था कि साइन करवाना चाहता था लेकिन सत्तु के पापा कंप्लेंट करने से मना करते हैं क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि यह सारी बाते समाज को मालूम हो और उनकी फेमली की बदनामी हो तब सत्तु कहता है कि जब किसी लड़की का रेप होता है तो उनमें से 99% लड़किया कंप्लेंट ही नहीं करवाती हैं क्योंकि कंप्लेंट करने से ये सबी बाते समाज को पता चल जाएंगी और उनकी बदनामी होगी और इसी वज़ा से उन्हें नहीं मिल पाता है और उनका पूरा जीवन रिग्रेट से बरा हुआ रहता है तब क्यों था उस फाइल पर साइन कर देती है और वासक्तू से कहती है कि उसके अंदर सुसाइट करने की हिम्मत तो थी लेकिन कंप्लेंट करने की हिम्मत नहीं थी इसके बाद तपन पर रेप केस लग जाता है और पुलिस वाले उसे पकड़ ले जाते हैं तपन को कड़ी सजा मिलती है और मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है